हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज हम पढ़ेंगे संविधान सभा से संबंधित क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चन हमने इससे पहली वीडियो में कर लिए हैं, जो बचे हुए क्वेश्चन है वो आज करेंगे। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, आप किसी भी अगर इम्पोर्ट सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिएगा अगला क्वेश्चन है, आज का पहला क्वेश्चन, संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की गई? ऑप्शन नंबर ए उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन नंबर बी है ग्यारह जून उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन नंबर सी है उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन नंबर डी है सोलह दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस। तो बताना कि संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की गई थी? तो कब की गई थी आप बता सकते हैं बड़े आसानी से, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, यानी ऑप्शन नंबर सी ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन नंबर ए है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बी है जवाहरलाल नेहरू, सी है डॉक्टर बी आर अंबेडकर और ऑप्शन नंबर डी है पुरुषोत्तम दास टंडन। तो आप बड़े आसानी से बता सकते हैं कि कौन है संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष, बी आर अंबेडकर, यानी कि option number C right answer of the question. Next question देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? ऑप्शन नंबर ए पाँच, ऑप्शन नंबर बी सात, ऑप्शन नंबर सी नौ, ऑप्शन नंबर डी ग्यारह। तो संविधान सभा के जो प्रारूप समिति के सदस्य थे वो कितने थे? सात। Option number B right answer of the question. Next question देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे? Option number A Gopalacharya Iyengar, option B option number B है Alladi Krishnaswamy, option number C है बी आर अंबेडकर और ऑप्शन नंबर डी है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो आप बता सकते हैं कि भारतीय संविधान प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे तो कौन नहीं थे? Doctor Rajendra Prasad. Option number D right answer of the question. Next question देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? Option number A Jawaharlal Nehru, option number B Mohammad Saadulla, option number C है के एम मुंशी और ऑप्शन नंबर डी है गोपाल स्वामी अयंगर। तो आप बता सकते हैं कि प्रारूप समिति के सदस्य कौन नहीं थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू नहीं थे, यानी option number A right answer of the question. Next question देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? Option number A doctor B R Ambedkar, option number B है बी एन राव और ऑप्शन नंबर सी है महात्मा गांधी और ऑप्शन नंबर डी है जवाहरलाल नेहरू। तो इसका आंसर हो जाएगा Pandit Jawaharlal Nehru, option number D right answer of the question. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिए गए? ऑप्शन नंबर ए है एकता और अखंडता, ऑप्शन नंबर बी है बहुमत, ऑप्शन नंबर सी है सर्वसम्मति, ऑप्शन नंबर डी है सहमति और समायोजन। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? आप बता सकते हैं कि संविधान सभा में सभी निर्णय सहमति और समायोजन के आधार पर लिए गए थे। Option number D right answer of the question. Next question देखिएगा, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? बहुत ही शानदार, जानदार, जबरदस्त क्वेश्चन है। Option number A Sachchidananda Sinha, option number B है doctor B R Ambedkar, option number C है जवाहरलाल नेहरू और ऑप्शन नंबर डी है आचार्य जे बी कृपलानी। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? आप बता सकते हैं कि संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। Option number C right answer of the question. Next question देखिएगा, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? Option number A Sardar Patel, option number B है doctor B R Ambedkar, option number C है Alladi Krishnaswamy Ayyar, option number D है पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो आप बता सकते हैं कि कौन थे संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष? पंडित जवाहरलाल नेहरू, यानी option number D right answer of the question. Next question देखिएगा, बहुत ही शानदार, जानदार, जबरदस्त क्वेश्चन है। क्या भारतीय संविधान को अपनाया गया? ऑप्शन नंबर ए संविधान सभा द्वारा, option number B governor general द्वारा, ऑप्शन नंबर सी ब्रिटिश संसद द्वारा और ऑप्शन नंबर डी है भारतीय संसद द्वारा। तो किसके द्वारा अपनाया गया था संविधान सभा को? संविधान को किसके द्वारा अपनाया गया था? संविधान सभा द्वारा, यानी option number A right answer of the question. Next question देखिएगा, अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर सकते हैं। नेक्स्ट है, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर ए 22 जनवरी 1946 को, ऑप्शन नंबर बी 22 जनवरी 1947 को, ऑप्शन नंबर सी है 20 जनवरी 1947 को, ऑप्शन नंबर डी है 26 जुलाई 1946 को। तो संविधान भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान द्वारा पारित किया गया था 22 जनवरी 1947 को, यानी option number B right answer of the question. Next question देखिएगा, करा संविधान निर्मात्री सभा में राष्ट्रीय ध्वज संबंधित तदर्थ समिति के अध्यक्ष थे। Option number A doctor Rajendra Prasad, option number B K M Munshi, option number C है डॉक्टर बी आर अंबेडकर और ऑप्शन नंबर डी जवाहरलाल नेहरू। तो बता सकते हैं आप राष्ट्रीय ध्वज संबंधी जो तदर्थ समिति के अध्यक्ष थे वो थे doctor Rajendra Prasad, option number A right answer of the question. Next question, राष्ट्रीय झंडे की अभिकल्पना को भारत की संविधान सभा में ग्रहण किया गया था। ऑप्शन नंबर ए जुलाई 1948 में, ऑप्शन नंबर बी जुलाई 1950 में, सी है जुलाई 1947 में और डी है उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में। कह रहा है कि जो है वो तो इसका आंसर हो जाएगा जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में, यानी option number C right answer of the question. Next question बहुत ही शानदार, जानदार, ज़बरदस्त क्वेश्चन है, देखिएगा। भारत की संविधान सभा ने किस तिथि को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया? ऑप्शन नंबर ए बाईस जनवरी 1950 को, ऑप्शन नंबर सी है चौबीस जनवरी 1950 को, और ऑप्शन नंबर सी है बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, और डी है बाईस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस को। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, यानी कि option number D right answer of the question. बहुत ही शानदार, जानदार, ज़बरदस्त क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित किया? अंतिम रूप से किस दिन पारित किया था ये पूछ रहा है। ऑप्शन नंबर ए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन नंबर बी है पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस, और सी है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, और डी है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो आप बता सकते हैं कि संविधान सभा ने जो अंतिम रूप से पारित किया था वो क्या था? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, यानी option number C right answer of the question. कौन सा हो जाएगा answer? Option number C. Next question देखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली? ऑप्शन नंबर ए छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, ऑप्शन नंबर बी पाँच दिसंबर उन्नीस सौ उनचास, ऑप्शन नंबर सी चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, और ऑप्शन नंबर डी है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। कह रहा कि अंतिम रूप से संविधान सभा जो थी वो आखिरी बार कब मिली थी? तो बता सकते हैं आप कब मिली थी? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, यानी option number C right answer of the question. Next question देखिएगा, बहुत ही शानदार, जानदार, जबरदस्त क्वेश्चन है, देखिएगा। करा संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए? तो कितने सदस्यों ने किए थे? ऑप्शन नंबर ए है दो सौ बासठ, ऑप्शन नंबर बी है दो सौ चौरासी, और ऑप्शन नंबर सी है दो सौ सतासी, और ऑप्शन नंबर डी है दो सौ नवासी। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी दो सौ चौरासी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। करा कि संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? तो ऑप्शन नंबर ए है कि तीन सौ पिछहत्तर अनुच्छेद और सात अनुसूचियां, ऑप्शन नंबर बी है तीन सौ सतासी अनुच्छेद सात अनुसूचियां, ऑप्शन नंबर सी है तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां, और ऑप्शन नंबर डी है तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद और दस अनुसूचियां। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे और आठ अनुसूचियां थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ही जानदार, शानदार, जानदार, जबरदस्त क्वेश्चन है जो आप सभी को पता होनी चाहिए। कह रहा है कि संपूर्ण संविधान, संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था?
ऑप्शन नंबर ए दो वर्ष सात माह तेईस दिन, ऑप्शन नंबर बी है दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, ऑप्शन नंबर सी है दो वर्ष ग्यारह माह चौदह दिन और ऑप्शन नंबर डी है दो वर्ष ग्यारह माह तेईस दिन। तो ये अधिकतर को तो याद ही होगा। तो इस देखो कौन सा आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, यानी option number B right answer of the question. Next question देखिएगा, बहुत ही शानदार जानदार जबरदस्त क्वेश्चन है। किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ? ऑप्शन नंबर ए है चौबीस चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, ऑप्शन नंबर बी है क्या है ऑप्शन नंबर बी पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, ऑप्शन नंबर सी है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, ऑप्शन नंबर डी है अठारह फरवरी उन्नीस सौ पचास। तो कौन सा आंसर हो जाएगा जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और दोस्तों को शेयर कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियम किया गया, अधिनियमन किया गया, उसके सदस्य कौन थे? ऑप्शन नंबर ए है गवर्नर जनरल द्वारा नामित, ऑप्शन नंबर बी है राजनीतिक दलों द्वारा नामित, ऑप्शन नंबर सी है विभिन्न प्रांतों की विधान सभाओं द्वारा नामित, ऑप्शन नंबर डी है लोगों द्वारा सीधे निर्वाचित। तो कौन थे आप बता सकते हैं कि विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा नामित, यानी option number C right answer of the question. Next question देखिएगा, बहुत ही शानदार जानदार जबरदस्त क्वेश्चन है। देखिएगा इकसठ नंबर क्वेश्चन है, भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? ऑप्शन नंबर ए है स्वराज पार्टी ने 1924 में, ऑप्शन नंबर बी है कांग्रेस पार्टी ने 1936 में, ऑप्शन नंबर सी है मुस्लिम लीग ने 1942 में, ऑप्शन नंबर डी है सर्वदल सम्मेलन ने 1946 में। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा स्वराज पार्टी ने 1924 में, यानी option number A right answer of the question.